हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे और आपका खूब खूब स्वागत है मेरे चैनल पर। और ये मैं क्या कर रही हूँ, ये मैं ग्रीसिंग कर रही हूँ एक प्लेट पे। हाँ, मैंने थोड़ा सा इसमें लगभग दो बूंद तीन बूंद देसी घी डाला है और ये फॉइल पेपर मैंने लगा लिया है इसके ऊपर और मैं इस पर ग्रीस कर रही हूँ इस तरीके से। तो ये मैं क्यों कर रही हूँ, क्योंकि मैं आपके लिए आज लेकर आई हूँ आटे के Healthy बिस्किट। और वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊँगी कि क्या आपको ये मतलब बनाने तो ज़रूर चाहिए, ट्राई करने चाहिए, लेकिन इनका रिव्यू कि मुझे बना के कैसा लगा और आपके लिए कैसा रहेगा वो भी मैं आपको बताऊंगी। और एक चीज़ ये भी ध्यान रखिएगा कि ये बहुत ही सुपर टेस्टी हैं, यानी जब आप इन्हें बनाएंगे तो ये बने के जैसे ठंडे होंगे तो दस मिनट दस बीस मिनट भी बचेंगे नहीं, ये तुरंत ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी बने हैं। तो चलिए देख लेते हैं कैसे बनाया मैंने इसे। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट की वीडियो को पूरा देखिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा एंड वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो इसमें सबसे पहले मैंने लिया है एक कप आटा। कप आप कोई भी ले सकते हैं अपने घर में से, लेकिन आप वो देख लीजिएगा कि वो बराबर हो, क्योंकि मेरे पास भी मेजरिंग कप्स नहीं है तो मैंने ऐसे लिया है। तो ये कप लगभग ऊपर से नीचे तक बराबर ही है। और उसमें फिर मैंने ली है ये तीन चौथाई कप मैंने चीनी ले ली है, तो ये ज़्यादा हो गया, लेकिन आपको एक तिहाई लेना है, क्योंकि मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गई थी तीन चौथाई और एक तिहाई में, क्योंकि अगर आप भी कंफ्यूज हो तो थ्री फोर्थ हुआ यानी सेवेंटी फाइव परसेंट और वन थर्ड हुआ यानी कि थर्टी थ्री परसेंट, तो उस हिसाब से लेना है। और ये आधा कप मैंने इसमें बेसन डाला है। फिर तीनों चीज़ों को इसमें मिक्स कर लिया और इसमें कोई भी Baking Soda या इनो वगैरह इस तरीके की चीज़ मैंने यूज़ नहीं की है। और उसके बाद मैंने इसमें इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है, क्योंकि वो तीनों चीज़ें एकदम मिक्स हो जाएं बिल्कुल बढ़िया से। और आप कोई डोंगा लें, क्योंकि मैंने थाली ली है तो मुझे दिक्कत आई है। और ये चार चुटकी नमक मैंने इसमें डाला है, क्योंकि नमक डालने से मैं बहुत ही अच्छा टेस्ट आया है। और ये मैंने प्री हीट करने के लिए इसको रख दिया था, लेकिन अगर आप बनाते बनाते प्री हीट करना भूल गए हैं तो ज़रूरी नहीं है प्री हीट करना, आप बाद में भी बना के मैं बताती हूँ अभी आपको। अगर पहले रख दिया है तो अच्छी बात है, अगर रखना भूल गए हैं तो कोई बात नहीं। और इसमें एक तिहाई कप इसमें मैंने घी डाला है। घी ये देसी घी है और बिल्कुल वैसा नहीं है घुला हुआ और ना ही बिल्कुल जमा हुआ है, इस तरीके का इसका वो है। तो अगर आपका घी बिल्कुल ही पिघला हुआ है तो थोड़ी देर इसको फ्रीज़ कर लें, या बिल्कुल ही फ्रिज में रखा हुआ है, फ्रिज में रखा हुआ है, बिल्कुल ही जमा हुआ है तो उसको थोड़ी देर बाहर रख लें ताकि वो थोड़ा ठीक इस तरीके का हो जाए। और इसको आटे की तरह हमें गूंद लेना है, यानी इसमें हमने डाला आटा, बेसन, चीनी और नमक और घी से हम इसे गूंद रहे हैं बस। इसके अलावा इसके अंदर और कुछ भी नहीं डालना है। थाली में मुझे प्रॉब्लम हुई है गूंदते वक्त, तो आप कोई डोंगा लें, क्योंकि मेरे पास कोई और बर्तन नहीं था। ये मैंने टेस्ट करके देखा, क्योंकि मैंने चीनी इसमें ज़्यादा डाल दी थी तो फिर मैंने इसमें एक मुट्ठी आटा और डाला। तो आप इसे टेस्ट करके भी देख सकते हो। जब आप इसे टेस्ट करेंगे ना तो भी आपको इसका टेस्ट अच्छा लगेगा, ये कच्चा सा ये ऐसा नहीं लगेगा आपको। तो ये मिक्स किया मैंने, ये मिक्स हो गया अच्छी तरीके से।
थोड़ा सा घी और डालना पड़ेगा तो आप डाल सकते हैं। और इस रेसिपी की एक ख़ास बात यह है कि इसमें चीनी भी आप मिला सकते हो और अपने हिसाब से इसमें घी भी कर सकते हो। अब ये देखिए बंद नहीं रहा है तो फिर मैंने इसमें थोड़ा सा घी मिक्स किया है और ये फिर बंधने लगेगा। एक डो तरह का मतलब आटा एकदम बन जाएगा, लेकिन वो थोड़ा, क्योंकि आप देखिए पानी है नहीं इसमें, मैं इसको दोबारा से टेस्ट कर रही हूँ ताकि मतलब देख सकूँ कि ये मीठा, अब ये मीठा ठीक है। और क्योंकि पानी इसमें हमने डाला नहीं है तो बिना पानी के ये उतना अच्छा नहीं बनता, ये मतलब टूटने टूटने जैसा रहता है। और इसको फिर अच्छे तरीके से गूंदने के बाद मैंने इस डो में से थोड़ा सा डो अलग कर लिया था क्योंकि मुझे उसमें चॉकलेट बिस्किट भी बनाने थे। आप इसको गूंद के जब आप बिस्किट रेडी कर लेंगे तो बिस्किट रेडी करने के बाद जब आप चाकू से निशान बनाएंगे, जो मैं आपको दिखाऊंगी आगे, ये देखिए इतना घी बच गया, ये दिखा रही हूँ मैं आपको। आपने वन थर्ड, एक मतलब तिहाई ही घी डालना है, तैंतीस परसेंट, यानी कि जिस कप का आप आटा ले रहे हो। और मैं ये बता रही थी, ये देखिए मैंने अलग कर दिया, इसमें थोड़ा सा आटा निकाल के रख दिया है। तो मैं आपको ये बता रही थी कि जब आप बना लोगे, बिस्किट रेडी कर लोगे, तो उसको थोड़ी देर के लिए आप छोड़ देना, मतलब थोड़ी देर मतलब आधे घंटे के लिए छोड़ देना, तो वो और भी अच्छे बनेंगे। क्योंकि जो मैंने सेकंड बैच रेडी किया था वो रखा रहा था तो बहुत अच्छा उसका आउटपुट आया, वो एकदम बढ़िया से टाइट से होके निकले। इस तरीके से हाथ पे इसको थोड़ा सा गोल करके और अच्छे तरीके से इसको मैंने थोड़ा सा इस तरीके से कर दिया है और फिर इस पर नाइफ़ से बना लेंगे। इसमें ये है कुल मिला के इसमें शायद से ये अट्ठारह बिस्किट बने हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि जो वर्किंग लेडीज़ हैं वो अपने सेटिस्फिकेशन के लिए, अपने बच्चे को खिलाने के लिए इसको बना सकती हैं, लेकिन एटीन एटीन बिस्किट करके बनाना, उतनी मेहनत लगाना, इस इतना मतलब वर्किंग लेडीज़ के लिए पॉसिबल नहीं हो पाएगा। और जो घर में काम करती हैं, इस तरीके से इस पर रख दिया है मैंने, उनके लिए भी शायद इतना पॉसिबल, क्योंकि घर के काम भी ऑलरेडी बहुत सारे होते हैं। लेकिन हाँ, ट्राइबल रेसिपी है, जैसे अगर आपको कभी कुछ बनाने का मन हो तो आप इसे बना सकते हो। लेकिन अगर आप ये सोचो कि आप घर में यही बिस्किट खाओगे, अब आप बाहर के नहीं लाओगे, तो वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा आपके लिए। मेरे कहने का मतलब ये था। तो आप इतने स्ट्रेस ना लें कि हाँ मैं बना नहीं पा रही हूँ। हाँ, ट्राई करेंगे आप ज़रूर। तो ये बहुत सुपर टेस्टी, सुपर हेल्दी हैं, क्योंकि घी इसमें फ्राई नहीं हो रहा है, बेक हो रहा है। तो बेक हो रहा है तो फिर वो ऑलरेडी बहुत अच्छा हो गया अपने लिए। और और पहली बार में मैंने इसको आधे घंटे, मतलब फिफ्टीन मिनट्स तो आप खोल के देखिएगा ही मत, फिफ्टीन या ट्वेंटी मिनट्स, और आधे घंटा लगा इसे फर्स्ट टाइम बेक होने में। और थोड़ी दिक्कत भी इसलिए आई थी क्योंकि पतीले के बराबर की थाली थी, तो हाथ जलने का भी रिस्क रहेगा, तो आप थोड़ा ध्यान रखना। वो मैंने आगे कैसे किया है वो आप देखिएगा। और ये फ़र्स्ट टाइम बेक हो चुके हैं, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा टूट रहे हैं, क्योंकि इसीलिए मैंने आपको बोला है कि आप आधे घंटे रख के पकाना। और पहली बार में ना मैं दूध लगाना भूल गई थी। दूध का बहुत ही अच्छी खुशबू आई है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आया है। तो आप सेकंड टाइम में, आप मतलब फ़र्स्ट टाइम से ही लगाना, पर मैं भूल गई थी। अब ये देखिए मैंने इस बारी कैसे रखा है। और ये दूध कच्चा ही ऐसे नॉर्मल दूध है, ये पतीला इसके ऊपर ही रखा रहने दिया है और फिर इसके ऊपर ऐसे प्लेस किए हैं। जल्दी जल्दी प्लेस कर दीजिएगा ताकि हीट ज़्यादा बर्बाद ना हो उसकी, और क्योंकि निकालेंगे, और अगर आपको ये प्रॉब्लम ही ना आए निकालने रखने वाली तो कोई दिक्कत ही नहीं, फिर तो इशू ही नहीं है कोई। लेकिन अगर किसी को मेरे जैसी दिक्कत हो तो वो इस तरीके से रख सकते हैं। और ये रख दिया मैंने दूसरा बैच, और इसको अब मैं ढक दूँगी।
और सेकंड बैच भी मेरा लगभग आधे घंटे में तैयार हुआ था। लेकिन तीसरा बैच जो मैंने ये चॉकलेट का बनाया है, इस पर आप अंदाजे से मैंने एक टेबल स्पून चॉकलेट डाल दी है और इसको अच्छे तरीके, क्योंकि आटा पहले से ही लगा हुआ था तो ये बहुत देर रखा रहा है, क्योंकि दो बैच सीखे तब तक ये रखा रहा है, तो इसकी स्मूथनेस एक अलग ही थी।
कितने बजे रखना ग्यारह बजे।
तो आप ऑलरेडी पहले से ही थोड़ा रख के बनाइएगा, यानी इसको गूंद के आधे घंटे छोड़ दीजिएगा और फिर बिस्किट बनाइएगा।
बहुत बढ़िया।
और जितने आधे घंटे आप छोड़ेंगे उसी में दस मिनट पहले आप प्री हीट करने के लिए रख दीजिएगा, उसको मीडियम फ्लेम पे रख दीजिएगा।
मैंने देखो तो बना रही हूँ ताकि मेरा लड्डू खाए इसको।
और इस तरीके से इसे गूंद के मैंने इसमें पाँच ही बने, बल्कि साढ़े चार ही समझिए,
बहुत बढ़िया। और आपको तो ये बनाने आते हैं?
मेरे को आते नहीं थे पर मैंने अपने लड्डू के लिए सीखे।
क्योंकि एक बिस्किट बहुत ही छोटा बना।
और मैं भी सीख लेता हूँ।
तो कुल मिला के अट्ठारह बिस्किट इसके अंदर तैयार हुए मेरे।
शाम छः बजे।
और इसमें भी मैंने दूध वैसे ही लगाया था, सब कुछ सेम वैसे ही किया था।
इसमें क्या बड़ी बात है?
लेकिन इसके अंदर आप एक बात ये ध्यान रखिएगा कि आपके हाथ जो है मतलब जले ना, मतलब चॉकलेट से नहीं जलेंगे, कहने का मतलब वही मेरे दिमाग में चल रहा है, क्योंकि मेरे उंगली जल गई थी उसको उठाते रखते वक्त। तो इसको भी मैंने फटाफट से ऐसे गोले गोले करके और इसको बना के सेम उसी तरीके से बना के और वैसे कर लिया है।
कुकी।
दोस्तों इसमें एक ये चीज़ मैंने गौर की है कि बेकिंग में आप जो भी बर्तन इस्तेमाल करेंगे वो उसका कलर आपका बहुत डल हो जाएगा। तो अगर आप कभी कभार बनाना चाहें तो वो बर्तन अलग ही रखें। तो क्योंकि मैं भी आपको आगे दिखाऊंगी कि जो कटोरी मैंने, हालांकि जो फॉइल में रैप की हुई प्लेट थी उसको कुछ नहीं हुआ है, पर जो कटोरी नमक के अंदर मैंने रखी थी वो बाहर से ठीक है पीछे से, लेकिन अंदर के साइड से देखिए उसका इस तरीके का कलर हो गया है। तो एक बर्तन आपको इसके लिए अपना कुर्बान करना पड़ेगा। और कोई इतना ये इतना बड़ा नुकसान नुकसान नहीं है, पर मैं बता रही हूँ, सॉरी <laughs> टंग ट्विस्ट हो गई। तो ये इस तरीके से ठीक है। और ये देखिए मैंने फटाफट से ये रैप करते हुए इसको मैं रैप कर रही हूँ। और इसके बाद ये जो बिस्किट रेडी हुए हैं वो ये रहे। और हालांकि सेटिस्फिकेशन बहुत लेवल बहुत हाई है इसका, बहुत ही हाई है और इतने सुपर डिलीशियस यमी है और मेरे घर में सबको ही ये पसंद आए हैं। और इतना बड़ा कोई इसमें वो नहीं है इशू, आप इसे बनाइए, बहुत ही सुपर सॉफ्ट है। और जो भी चीज़ें इसमें मुख्य मुख्य थी वो मैंने आपको बता दी हैं कि मुझे क्या दिक्कत आई और मैंने इसको कैसे बनाया, या थोड़ी देर आप रख के बनाएंगे। और आप, मुझे उम्मीद है कि आप इसे ट्राई करेंगे और ट्राई करेंगे तो ये बहुत टेस्टी बनेगा। और जब ये बहुत टेस्टी बनेगा तो आप यहाँ पे like, share, comment and subscribe मेरे चैनल को ज़रूर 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 करेंगे। और बस इसी दुआ के साथ आप सब खुश रहें, तंदुरुस्त रहें। मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।